नमस्कार जी, कैसे हैं आप सब? आज मेरी बेटी ने हुक्म दिया कि मैं दाल चावल नहीं खाऊँगी और बेटे ने कहा कि मैं रोटी सब्ज़ी नहीं खाऊँगा। अब मैं फंस गई दुविधा में। तो चलिए, हमने भी निकाल लिया सोल्यूशन और सोल्यूशन में निकाला है हमने ये कि आज बनेगा पाव भाजी और साथ में बनेगा न्यूट्रेला पाव। हाँ जी तो सबसे पहले पाव भाजी बनाने के लिए मेरे पास जो भी सब्ज़ियाँ पड़ी थी मैंने फ्रिज से निकाली, जिस सबको छील कर छोटा छोटा टुकड़ों में काट कर प्रेशर कुकर में डाल दिया और इसमें डाल दिया नमक स्वाद अनुसार और डाला इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर, आधा चम्मच के करीब हल्दी पाउडर। और इन सब में थोड़ा सा पानी डालकर मैंने लगा दी विसल। इसमें प्रेशर कुकर में चार, तीन से चार विसल मैंने इसमें लगा दी थी। और यहाँ पर चलिए कर लेते हैं हम न्यूट्रेला बनाने की तैयारी। तो यहाँ मैंने लिया है सोयाबीन। इसको मैंने पानी में भिगोकर आधा चम्मच नमक डालकर अच्छे से उबाला दिला लिया था। और यहाँ पर इसके तड़के के लिए मैंने प्याज, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च और टमाटर लिया था, जिनको मैंने बारीक बारीक काट लिया था। और यहाँ पे न्यूट्रेला हमारा अच्छे से उबल गया था। इसको अच्छे से निचोड़ कर इसमें जो एक्सेस पानी था वो निकाल दिया मैंने और इसके बाद डाल दिया मैंने इसको एक ग्राइंडर में और इसे ग्राइंड करके बिल्कुल इसका बारीक बारीक चंक्स बना लिए थे। और अगर आपके पास न्यूट्री जो आता है मार्केट में वो अगर अवेलेबल हो तो आप डायरेक्ट उससे भी बना सकते हैं, उसे पानी में उबाल कर। ये देखिए, ये कुछ इस तरह से हुआ था रेडी। अब मैंने यहाँ पर लिया है एक टेबलस्पून ऑयल, उसमें डाला है एक तेज पत्ता, एक टुकड़ा दालचीनी का, दो लौंग और छोटी हरी इलायची। और फिर इसमें जो मैंने बारीक कटा हुआ प्याज लिया था वो डाल दिया है। मैं कम न्यूट्रेला बना रही हूँ इसलिए मैंने कम प्याज डाला है, आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से डालिएगा। और फिर इसमें डाल दिया था मैंने अदरक लहसुन का को आ, मैंने कूट लिया था। आप चाहें तो इसका पेस्ट बना सकते हैं या मार्केट वाला पेस्ट भी डाल सकते हैं। अब इन सबको अच्छे से भूनना है। आपको पता है ये न्यूट्रेला बिल्कुल ऐसे बनता है जैसे आपने कीमा, नॉनवेज जो लोग खाते हैं वो कीमा खाते हैं, बिल्कुल वैसा। अब इसमें डाल दिया था मैंने हरी मिर्च बारीक कटी हुई और डाल दिया था मैंने टमाटर की प्यूरी और डाला मैंने इन सबको भूनने के बाद नमक स्वाद अनुसार और डाला लाल मिर्च पाउडर, देगी मिर्च पाउडर, सूखा धनिया पाउडर और साथ में डाला था मैंने गरम मसाला और मैगी का मसाला। मैगी मसाला से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है और अगर आपके पास चिकन मसाला या मीट मसाला हो तो आप वो भी डाल सकते हैं। और यहाँ पे मैंने डाला था हल्दी पाउडर आधा चम्मच, जो मैं डालना भूल गई थी। थोड़ी सी मुझे मिर्च कम लग रही थी तो मैंने मिर्च भी और डाल दी है क्योंकि ये थोड़ा सा स्पाइसी अच्छा लगता है।
अब इस सबको भूनने के बाद मैंने थोड़ा सा पानी ऐड किया मसाला भूनने के लिए और जब इसमें अच्छे से उबाला आ गया था तब मैंने इसमें डाल दिया जो न्यूट्री हमने रेडी करी थी, न्यूट्रेला, वो डाल दिया और अब इसे अच्छे से मिक्स कर दूँगी। थोड़ा सा पानी इसलिए डालना है क्योंकि एक तो मसाला नहीं जलेगा, दूसरा जितना भी मसाला है वो न्यूट्रेला के अंदर अच्छे से ऑब्जर्व हो जाएगा। अब यहाँ न्यूट्रेला हो, इसको मैं थोड़ी देर के लिए ढककर पकाऊँगी ताकि सारे मसाले इसमें अच्छे से रल मिल जाएँ। और अब इसके बाद मैंने पाँच से सात मिनट इसे पकाया था, फिर उसके बाद मैंने इसमें डाली कसूरी मेथी और बाद में मैंने इसमें हरा धनिया भी डाला था, जो मैं शूट नहीं कर पाई हूँ। न्यूट्रेला तो हमारा हो गया है बिल्कुल रेडी। अब इसको रखते हैं साइड पे और तैयारी करते हैं पाव भाजी की। तो यहाँ एक टेबल स्पून ऑयल डाला है मैंने कढ़ाई में और इसमें गरम करने के बाद ऐड कर दिया था मैंने अनियन, जो मैंने बारीक बारीक चॉप करके रखा था और साथ में डाल दिया था मैंने कुटा हुआ अदरक। लहसुन मैं ऑलरेडी सब्जियों में डाल चुकी थी, इसलिए यहाँ मैंने लहसुन नहीं डाला है। अब प्याज को अच्छे से भूनने के बाद जब ये थोड़ा सा इसका कलर चेंज हुआ, तब मैंने इसमें ऐड कर दिया था बारीक बारीक चॉप करके टमाटर का। आप टमाटर की प्यूरी भी डाल सकते हैं। अब इसे वापस से अच्छे से भूना और इसमें मैंने आधा चम्मच के करीब नमक डाला था, क्योंकि मैं सब्जियों में ऑलरेडी नमक डाल चुकी थी। तो यहाँ थोड़ा सा बिल्कुल सा हल्का सा मैंने नमक डाला और ताकि टमाटर जल्दी से गल जाएँ। और फिर इसमें डाले मैंने हरी मिर्च और साथ में डाला था मैंने सूखे मसाले, जिसमें थी लाल कश्मीरी मिर्च जो होती है कलर के लिए वो डाली है और आधा चम्मच के करीब डाली थी मैंने लाल मिर्च और सूखा धनिया एक चम्मच और यहाँ पर डाला है मैंने पाव भाजी मसाला। पाव भाजी मसाला मैंने दो चम्मच डाले थे और इसके बाद इन सबको अच्छे से भूना मैंने। आप पाव भाजी का मसाला अगर घर पर बनाते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आप मार्केट वाला डालिएगा। और यहाँ पर डाल दिया था मैंने मटर। ये मटर मैंने घर पे निकाल कर रखे हुए हैं फ्रिज में, तो ये थोड़ा सॉफ्ट ही रहते हैं, इसलिए अदरवाइज़ अगर आपके पास सफल के मटर हों तो आप पहले उन्हें बॉयल कर लीजिएगा। और जब तक मसाला भुन रहा है तो हम ये सारी जो सब्जियाँ थी इनको मैश कर लेंगे अच्छे से मैशर की हेल्प से। अब यहाँ मसाला भुन गया था, अब इसमें ऐड कर दिया है मैंने सारा जो हम वेजिटेबल्स बॉईल की थी। अब इन सबको अच्छे से चला देंगे और इसमें ऐड कर रहा है मैंने आधा कटोरी के करीब पानी, ताकि ये मुझे ना थोड़ी गाढ़ी गाढ़ी लग रही थी इसलिए। इसमें डाला मैंने एक चम्मच अमूल बटर और साथ में डाला था हरा धनिया। हमारी पाव भाजी हो गई है रेडी। थोड़ा सा इस पे मैंने ऊपर से डाल दी थी कश्मीरी लाल मिर्च कलर के लिए, थोड़ी रेडिश कलर की हो जाए। और अब रेडी है हमारी पाव भाजी, तो इसको सर्व करते हैं। बेटी भी आ गई थी ऑफिस से, तो सबसे पहले मैंने दिया उसी को। तो यहाँ तवे पर डाला मैंने थोड़ा सा बटर और उसमें डाला पाव भाजी का मसाला और थोड़ी सी देगी लाल मिर्च और पाव को उसके ऊपर लगाकर मैंने अच्छे से बटर लगाकर दोनों साइड से सेक लिया था। बेटी भी आ गई थी ऑफिस से, चलिए करते हैं उसको अब सर्व।
बेटी को न्यूट्रेला और पाव भाजी दोनों पसंद है, इसलिए मैंने उसको <laughs> दोनों चीज़ दी थी। जो लोग नॉनवेज लवर हैं, उन लोगों को तो न्यूट्री बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। और उसको तो ये बहुत ज़्यादा पसंद आया था। आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको और आपके बच्चों को ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। And if you like my video, please hit the like button and subscribe my channel too. And thank you so much for watching my videos. God bless you all.